नाउ क्वेश्चन ये कह रहा है, किसी राशि पर 15 परसेंट वार्षिक दर से दो वर्षों के चक्रवृद्धि ब्याज होने वाले चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर उन्नीस सौ रुपये है। इसी अवधि के लिए 10 परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से प्राप्त होने वाला चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए, यदि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित हो। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको प्रिंसिपल को 100 मानना होगा। Let principal equals to hundred. अब हमसे ये बोल रहा है कि 15 परसेंट वार्षिक दर से दो वर्षों के चक्रवृद्धि ब्याज, तो 100 का हम दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कर लेंगे। 100 गुना पंद्रह बटा में 100, ये हो जाएगा आपका पंद्रह रुपये। फिर 115 गुना पंद्रह अपन में हंड्रेड, ये निकल के आएगा कितना आपका, ये निकल के आएगा आप सत्रह दशमलव दो पाँच रुपये। टोटल ब्याज कितना हो गया आपका, बत्तीस दशमलव दो पाँच। टोटल ब्याज कितना हो गया, बत्तीस दशमलव दो पाँच। अब हम क्या करेंगे, सेम प्रिंसिपल पर दो वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात करेंगे। प्रिंसिपल हमने सौ माना है, रेट कितना है पंद्रह परसेंट और टाइम कितना है दो साल। यहाँ से हमारा इंटरेस्ट कितना निकल गया है, तीस रुपये। कितना इंटरेस्ट निकल गया है, तीस रुपये। अब हमसे क्या कह रहा है कि उन्नीस सौ चौवालीस रुपये है, यानी कि सी आई, ये है आपका सी आई और ये है आपका एस आई. सी आई और एस आई के बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है, उन्नीस सौ चौवालीस रुपये है। एक्चुअल में कितना डिफरेंस आ रहा है, यहाँ पर बत्तीस दशमलव दो पाँच और यहाँ से तीस दशमलव जीरो जीरो जब माइनस करेंगे तो होगा दो दशमलव दो पाँच। दो दशमलव दो पाँच का वैल्यू हमारा कितना दिया गया है, उन्नीस सौ चौवालीस रुपये, जो कि क्वेश्चन में हमने गिवन है। एक का वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे, उन्नीस सौ चौवालीस अपन में two point two five into hundred कर देंगे। नौ बार में जाएगा, ये कितना बार में जाएगा, चार बार में जाएगा। अब नौ से ये कितने बार कर, नौ दूनी अठारह और नौ दूनी अठारह कट जाएगा, नौ दूनी अठारह एक और नौ नौ पाँच नौ एकम नौ नौ छः चौवन, दो सौ सोलह बार में। तो हमारा कितना वैल्यू है, छः चौका चौबीस, चार दो छः और चार दूनी का आठ, आठ सौ चौंसठ रुपये है। कितना है, एक का वैल्यू आया आपका आठ सौ चौंसठ रुपये। और हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि इसी राशि पर इसी अवधि के लिए 10 परसेंट वार्षिक दर से होने वाला चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। तो हमारा एक का वैल्यू कितना आ गया, आठ सौ चौंसठ रुपये। तो सौ का वैल्यू कितना हो गया, आठ सिक्स फोर डबल जीरो, छियासी हज़ार चार सौ रुपये। अब इस पर क्या कर रहा है, दस परसेंट हमें चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है दो साल के लिए, बटा में सौ करेंगे। तो यहाँ से हमारा कितना ब्याज निकल के आ गया, आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये। अब आठ हज़ार छः सौ चालीस को हम क्या करेंगे, छियासी हज़ार चार सौ में क्या करेंगे, जोड़ देंगे, जोड़ देंगे।
ज़ीरो फोर छः चार दस, आठ छः चौदह, एक पंद्रह आठ एक नौ, पंचानवे चालीस रुपये। और पंचानवे चालीस रुपये के वापस से दस परसेंट निकालेंगे तो ये हो जाएगा कितना आपका पंचानवे जीरो चार। अब इसको क्या करेंगे, जोड़ देंगे चार, ये हो गया चार, छः पाँच ग्यारह, नौ आठ सत्रह एक अठारह, अठारह हज़ार एक सौ चौवालीस रुपये आ गया आपका ब्याज, जो ऑप्शन नंबर सी है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको पूरी तरीके से समझ में आ गया।